नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम ये सीखने वाले हैं कि जो हमारा डबल डोर वाली फ्रिज होती है उसका wiring किस प्रकार से करेंगे। दोस्तों यदि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हो तो आप डबल डोर का जो फ्रिज होता है उसका रिपेयरिंग और wiring करना सीख जाओगे। ठीक है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे जो हमारा फ्रिज है, इस फ्रिज का यहाँ पर मैंने कनेक्शन ऑलरेडी आपको शो किया हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे जो हमारा फ्रिज है इसके अंदर बहुत सारे कंपोनेंट लगे हुए हैं। अब यहाँ पे जो कंपोनेंट है वो क्या काम करते हैं और इनका कनेक्शन किस प्रकार से करेंगे मैं आपको पूरा आराम से समझा दूंगा, यानी कि पूरा बेसिक तरीके से समझा दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा और लास्ट तक वीडियो को देखने के बाद यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देखिएगा, जो हमारा फ्रिज होता है इस फ्रिज का सबसे मेन कंपोनेंट इसका Compressor होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा Compressor हो गया। ये जो Compressor होता है यही हमारे फ्रिज को कूलिंग करता है, यानी कि जो हमारा कूलिंग होता है फ्रिज के अंदर में वो टोटली इस Compressor के द्वारा होता है। अब ये जो हमारा Compressor होता है इसमें तीन टर्मिनल होते हैं, पहला तो कॉमन टर्मिनल, दूसरा स्टार्टिंग टर्मिनल और तीसरा रनिंग टर्मिनल। दोस्तों यहाँ पे तीन टर्मिनल किस प्रकार से आया एक बार समझ लीजिए। देखिए ये जो हमारा Compressor होता है इसमें दो वाइंडिंग किया जाता है, एक स्टार्टिंग वाइंडिंग और एक रनिंग वाइंडिंग। अब जो हमारा स्टार्टिंग वाइंडिंग होता है और जो रनिंग वाइंडिंग होता है, इन दोनों के एक एक सिरे को आपस में जोड़ के एक कॉमन टर्मिनल बना दिया जाता है। इस प्रकार से हमारे पास में तीन टर्मिनल बाहर में मिल जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो हमारा Compressor था इसका टर्मिनल मैंने यहाँ पे शो कर दिया हूँ। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद में ये जो हमारा Compressor है इसको स्टार्ट करने के लिए एक Relay की जरूरत पड़ता है। तो यहाँ पे हम बॉक्स टाइप का Relay इस्तेमाल कर लेते हैं। अब ये जो हमारा बॉक्स टाइप का Relay है इसमें तीन टर्मिनल होता है। ठीक है, एक स्टार्टिंग के लिए हो जाएगा, एक रनिंग के लिए और एक कॉमन टर्मिनल होता है जिसको हम डम्मी टर्मिनल भी बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद में ये जो हमारा Compressor है इस Compressor को ओवरलोड से प्रोटेक्शन के लिए और हीटिंग से प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे एक Olp का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों Olp का फुल फॉर्म होता है ओवरलोड प्रोटेक्टर। दोस्तों ये जो ओवरलोड प्रोटेक्टर होता है ये क्या करता है, ज़्यादा करंट भी फ्लो नहीं होने देता और यदि हमारा जो Compressor है वो ज़्यादा ओवर हीट हो जाता है तो उस कंडीशन में भी सर्किट को ब्रेक कर देता है। इसके बाद में जो हमारा फ्रिज होता है उसमें एक फैन भी लगा होता है जिससे कि कूलिंग को सर्कुलेशन बनाए रखे, तो सर्कुलेशन को बनाए रखने के लिए एक फैन लगा होता है। इसके बाद में जो हमारा फ्रिज होता है उसके अंदर एक टाइमर भी लगाया जाता है। ये जो हमारा टाइमर होता है वो दो काम करता है, पहला तो कूलिंग के लिए पावर सप्लाई देगा और दूसरा हीटिंग के लिए। इसके बारे में मैं आपको आगे अच्छे तरीके से explain कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये जो हमारा टाइमर होता है इसमें चार टर्मिनल होते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो हमारा टाइमर है इसमें चार टर्मिनल है। यहाँ पे टर्मिनल नंबर लिखा गया है तीन चार एक दो। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा टाइमर है वो बहुत सारे टाइप के आते हैं, अलग-अलग कंपनी के जो टाइमर होता है वो अलग-अलग टाइप के होते हैं, लेकिन वहाँ पे जो टर्मिनल नंबर लिखा रहेगा वो सेम टू सेम रहेगा। हो सकता है कि जो टर्मिनल नंबर लिखा है वो इधर का उधर हो, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता। बस आपको ये याद रखना है कि जो तीन नंबर टर्मिनल है, चार नंबर टर्मिनल है, एक नंबर टर्मिनल है और दो नंबर टर्मिनल है, उनका काम क्या है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे एक बार इसका बेसिक समझ लीजिए।
तो दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा टाइमर होता है इसके अंदर एक छोटा सा मोटर लगा होता है जिसके द्वारा इसका टाइमर का काउंटडाउन होता है। तो हमें क्या करना होता है, जो हमारा फेज सप्लाई है उसको लाके इस तीन नंबर टर्मिनल पे कनेक्ट करना होता है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे जो मोटर का ये एक नंबर टर्मिनल है उसमें हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई देना होता है। ठीक है, तो यहाँ पे तीन नंबर टर्मिनल पे हमें फेज सप्लाई देना है और एक नंबर टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई देना है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में ये जो चार नंबर टर्मिनल होता है इसका उपयोग हम कूलिंग के लिए करते हैं और ये जो दो नंबर का टर्मिनल है इसका उपयोग हम हीटिंग के लिए करते हैं। इसके बारे में मैं आपको आगे explain कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद में जो हमारा फ्रिज होता है, फ्रिज के अंदर एक Thermostat भी लगा होता है। दोस्तों ये जो Thermostat है इसका काम ये है कि यदि फ्रिज के अंदर टेम्परेचर मेंटेन हो जाता है तो उस कंडीशन में ये क्या करेगा, पावर सप्लाई को ब्रेक कर देगा, यानी कि इस Compressor तक पावर सप्लाई जाने नहीं देगा। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिए ये जो हमारा Compressor है ये यदि रेगुलर वर्क करता है तो क्या होता है, जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा कम हो जाता है, यानी कि जो कूलिंग है वो बहुत कम हो जाता है, यानी कि माइनस तक चली जाती है। तो उस कंडीशन में हमें क्या करना होता है, जो बर्फ जम जाती है उसको पिघलाना होता है। तो यहाँ पे एक हीटर का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये जो हीटर है इसका नाम डीफ्रॉस्ट हीटर होता है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिए जो हमारा फ्रिज होता है उसके अंदर एक bio metel switch भी लगा होता है। दोस्तों ये जो bio metel switch होता है इसका काम यह है कि यदि हमारे फ्रिज के अंदर में जो टेम्परेचर है वो माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है तो उस कंडीशन में क्या होगा, ये जो bio metel switch है ये आउटपुट जनरेट करेगा, यानी कि आउटपुट पावर सप्लाई जनरेट करेगा, यानी कि यहाँ का पावर सप्लाई हमें यहाँ पे मिलने लगेगा। और जैसे ही टेम्परेचर प्लस फाइव डिग्री सेल्सियस हो जाता है तो उस कंडीशन में इसका कॉन्टैक्ट एनओ हो जाएगा, यानी कि यहाँ का पावर सप्लाई यहाँ तक नहीं पहुंच पाएगा। ठीक है दोस्तों, यानी कि इसी bio metel switch के द्वारा हम इस हीटर को चालू और बंद करेंगे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में दोस्तों देखिए जो हमारा फ्रिज होता है उस फ्रिज के अंदर एक और प्रोटेक्शन लगाया जाता है, यानी कि thermal Fuse लगाया जाता है। दोस्तों ये जो thermal Fuse होता है ये दो टाइप के लगाए जाते हैं, पहला तो 70 डिग्री सेल्सियस वाली और दूसरा 50 डिग्री सेल्सियस वाली। ठीक है, ये जो हमारा thermal Fuse होता है इसका काम ये है कि यदि हमारे फ्रिज के अंदर में टेम्परेचर हाई हो जाता है, यानी कि हमारा जो हीटर है वो किसी कारण से बंद नहीं होता और वो हमेशा चालू रह गया, तो चालू कंडीशन में क्या होगा, धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ते जाएगा। अब यदि टेम्परेचर बढ़ते जाएगा तो जो हमारा फ्रिज होता है वो टोटली फाइबर होता है, तो उसमें आग लगने का चांस हो सकता है। ठीक है, इसीलिए उसके प्रोटेक्शन के लिए एक thermal Fuse लगा दिया जाता है। यानी कि यदि हमारा जो टेम्परेचर है वो 70 डिग्री सेल्सियस या फिर 50 डिग्री सेल्सियस पहुंच जाता है तो उस कंडीशन में क्या करेगा, पावर सप्लाई को ब्रेक कर देगा, यानी कि इस हीटर को बंद कर देगा। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद में जब आप फ्रिज को ओपन करते हो तो आप देखते हो कि एक लैंप ग्लो होता है, तो वहां पे एक लैंप भी लगा होता है। अब ये जो लैंप है इसको चालू करने के लिए एक पुश बटन लगा होता है, यानी कि Door switch लगा होता है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं डबल डोर वाली फ्रिज का, तो वहां पे दो लैंप लगा होता है, एक नीचे वाले कंपार्टमेंट में और एक ऊपर वाले कंपार्टमेंट में। तो यहाँ पर हमने एक और लैंप ले लिया और इस लैंप को चालू करने के लिए एक और Door switch का इस्तेमाल कर लेंगे। अब यहाँ पे जो कंपोनेंट है इन सभी कंपोनेंट को पावर सप्लाई देने के लिए एक प्लग टॉप का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हमारे जो फ्रिज है उसके अंदर जितने भी कंपोनेंट है उन सभी के कंपोनेंट को हमने यहाँ पे ला दिया। अब हमें इनका wiring करना है। दोस्तों wiring करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ। दोस्तों आज का वीडियो हमारा LockTheDeal company की तरफ से स्पॉन्सर किया गया है। दोस्तों LockTheDeal एक ऐसा वेबसाइट है या फिर आप कह सकते हो एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसके द्वारा आप कोई भी इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट को खरीद सकते हो। दोस्तों यदि आप आपके घर के लिए कोई सामान खरीदना चाहते हो या फिर आपके दुकान के लिए कोई इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट खरीदना चाहते हो, जैसे कि इन्वर्टर हो गया, बैटरी, ऑटोमेटिक बैटरी हो गया, इलेक्ट्रिकल अप्लायंस जो होते हैं और भी बहुत सारे प्रोडक्ट जो होता है उसको यदि आप खरीदना चाहते हो तो आप सभी प्रोडक्ट को केवल एक जगह से खरीद सकते हो। अब यहाँ पे जो आप प्रोडक्ट खरीदोगे वहाँ पे आपको डिस्काउंट भी मिलेगा, ठीक है दोस्तों। दोस्तों LockTheDeal application के द्वारा आपको हर एक कंपनी का ब्रांड मिल जाएगा, जैसे कि एक्साइड हो गया, लुमिनस, Livguard, लिवफास्ट, एमेज हो गया, हेवेल, ऊषा, बजाज और भी बहुत सारे ब्रांड होते हैं, उन सभी ब्रांड का प्रोडक्ट आपको वहां पे मिल जाएगा। तो दोस्तों आप डाउनलोड कर लीजिए LockTheDeal application को, क्योंकि दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है ये एक प्रकार का AMAZON है, वो भी इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट का। दोस्तों जैसे कि आपको मालूम है कि अभी रिपब्लिक डे आने वाला है, तो दोस्तों LockTheDeal application पे रिपब्लिक डे का सेल चल रहा है, जिसमें यदि आप रिटेलर हो तो आपको छः परसेंट तक डिस्काउंट मिल जाएगा, वो भी Energy और इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट पे। दोस्तों उनके वेबसाइट पे अभी एक कॉन्टेस्ट भी चल रहा है, जिसमें क्या करना है, आपको उनके फेसबुक पेज को लाइक करना है। दोस्तों यदि आप उनके फेसबुक पेज को लाइक करते हो तो आपको एक एक्साइटिंग प्राइस भी जीतने का मौका मिल सकता है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों यदि आपको किसी प्रकार का इंक्वायरी करना है या फिर कोई जानकारी लेना है तो उनका जो कॉन्टैक्ट डिटेल है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, साथ ही साथ मैं उनके वेबसाइट का लिंक भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप उनके वेबसाइट को और एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब हमें यहाँ पे wiring करना है। तो wiring करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा प्लग टॉप है, इस प्लग टॉप का जो दाहिना पिन है यानी कि ये वाली पिन, इस पिन से हम एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और इसको ले जाके सीधे ही हमारा जो Door switch है इस Door switch को एक टर्मिनल पे हम कनेक्ट कर देंगे, यानी कि इस Door switch को इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे। दोस्तों जैसे कि आपको मालूम है कि जब हमारा गेट ओपन होता है तो उस कंडीशन में हमारा लैंप ग्लो होना चाहिए। तो यहाँ पे हमें क्या करना होता है कि ये जो हमारा Door switch है इसके आउटपुट टर्मिनल से यानी कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और इस Bulb को फेज सप्लाई दे देते हैं, ठीक है। सेम टू सेम हम इस लैंप के लिए भी कर देंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे कि जो हमारा फेज सप्लाई है उसको ले जाके इस स्विच के साथ में कनेक्ट कर देंगे, यानी कि इस Door switch के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब इस Door switch का जो दूसरा टर्मिनल होता है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा लैंप है इसको फेज सप्लाई दे देते हैं। अब दोस्तों हमें क्या करना है कि ये जो हमारा फेज सप्लाई है उसको हमें एक लूप करना है। हम चाहें तो यहाँ से लूप कर दें या फिर यहाँ से लूप कर दें, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेनेशन करने के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाता हूँ और जो हमारा Thermostat है इसको इनपुट पावर सप्लाई दे देता हूँ। अब ये जो हमारा Thermostat है इसमें से पावर सप्लाई हमारे टाइमर में चली जाएगी। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये जो हमारा टाइमर है इसमें चार टर्मिनल है। अब ये जो हमारा टाइमर का तीसरा नंबर टर्मिनल है इस टर्मिनल पर हमें इनपुट पावर सप्लाई देना है, तो इसमें इनपुट पावर सप्लाई हमारे इस Thermostat के द्वारा जाएगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है दोस्तों।
अब दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो हमारा चार नंबर का टर्मिनल होता है ये कूलिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि जो हमारा Compressor है इसको जो पावर सप्लाई जाएगा वो इस चार नंबर टर्मिनल से जाएगी। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा Relay इसके कॉमन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, यानी कि डम्मी टर्मिनल के साथ में इसका कनेक्शन कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, अब ये जो हमारा Relay होता है इस Relay में दो और टर्मिनल हैं, एक स्टार्टिंग टर्मिनल और एक रनिंग टर्मिनल। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, जो हमारा स्टार्टिंग टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा Compressor है इसका जो स्टार्टिंग वाली टर्मिनल होता है उसके साथ कनेक्शन कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में ये जो हमारा रनिंग वाली टर्मिनल होता है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा Compressor का रनिंग वाली टर्मिनल है इसमें कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों यदि आपको ये नहीं मालूम कि जो हमारा Relay है उसका स्टार्टिंग टर्मिनल कौन सा है, रनिंग टर्मिनल कौन सा है और कॉमन टर्मिनल कौन सा है, तो आपको क्या करना है, बस Relay को देख लेना है। जब आप Relay को देखोगे तो वहां पे लिखा होता है, यदि आपके Relay पे एस लिखा है उसका मतलब होता है स्टार्टिंग, यदि आर लिखा है तो उसका मतलब होगा रनिंग, और यदि यहाँ पे सी लिखा है तो उसका मतलब होता है कॉमन। ठीक है दोस्तों, तो हमारा जो Relay है उस पर डिटेल लिखा होगा, आप उसके हिसाब से कनेक्शन कर दीजिएगा। दोस्तों यदि आपको ये नहीं मालूम कि हमारा जो Compressor होता है इस Compressor का टर्मिनल किस प्रकार से आइडेंटिफाई करेंगे, यानी कि कौन सा कॉमन टर्मिनल है, कौन सा स्टार्टिंग टर्मिनल है, कौन सा रनिंग टर्मिनल है, तो दोस्तों उसके लिए मैंने लास्ट वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको पूरा का पूरा explain कर दिया था। यानी कि जो हमारा सिंगल डोर वाली फ्रिज का wiring था उसमें मैंने आपको explain कर दिया था कि आप किस प्रकार से इसके टर्मिनल को आइडेंटिफाई करोगे। तो दोस्तों उस वीडियो को आप देख लीजिएगा यदि आपको ये नहीं मालूम कि हम किस प्रकार से टर्मिनल का आइडेंटिफाई करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो हमारा Compressor था इसको हमने स्टार्टिंग पावर सप्लाई और रनिंग पावर सप्लाई दे दिए। दोस्तों यहाँ पे जो Relay है इसका एक फंक्शन आप समझ लीजिए। देखिए दोस्तों, ये जो हमारा Relay होता है ये क्या करता है, स्टार्टिंग में स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग दोनों को पावर सप्लाई दे देता है। यानी कि यहाँ का पावर सप्लाई दोनों में थ्रो करता है, यहाँ भी पावर सप्लाई देगा और यहाँ भी पावर सप्लाई देगा। अब जैसे ही हमारा Compressor स्टार्ट हो जाती है तो उस कंडीशन में क्या होता है, ये जो हमारा Relay है ये क्या करेगा, स्टार्टिंग वाले टर्मिनल से पावर सप्लाई को ब्रेक कर देगा, यानी कि पावर सप्लाई केवल रनिंग वाले टर्मिनल पे जाएगी, जैसे कि हमारा जो Compressor है वो केवल रनिंग टर्मिनल के द्वारा वर्क करेगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बाईपास करने का काम इसके अंदर एक प्लंजर होता है वो करता है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिए यहाँ पे जो हमारा चार नंबर का टर्मिनल है इसी टर्मिनल से हमें इस फैन को भी पावर सप्लाई देना होता है। तो हम क्या करते हैं, यहीं से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा फैन है इसको फेज सप्लाई दे देते हैं। तो यहाँ पे मैं एक्सपेंशन करने के लिए यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाता हूँ और इस फैन को पावर सप्लाई दे देता हूँ, यानी कि फेज सप्लाई दे देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा फेज सप्लाई का कनेक्शन था वो कंप्लीट हो गया। अब हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई का कनेक्शन करना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा प्लग टॉप है इसका जो न्यूट्रल वाली पिन है इस पिन से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा लैंप है इस लैंप को न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे। ठीक है, इसी प्रकार से हम इस लैंप को भी न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे। अब हमें क्या करना है कि यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाना है और जो हमारा thermal Fuse है इसको न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देना है। दोस्तों यहाँ पे आप एक चीज याद रखिएगा, ये जो हमारा thermal Fuse है इसका इस्तेमाल हम न्यूट्रल पावर सप्लाई में कर रहे हैं। यदि हमारा thermal Fuse ऑपरेट होता है तो उस कंडीशन में क्या होगा, न्यूट्रल पावर सप्लाई ब्रेक हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, इसके आउटपुट टर्मिनल से यानी कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करना है और इसको ले जाके हमारा जो डेनफोस हीटर है इसको न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देना है।
अब दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहीं से एक वायर को लूप करके हमारा जो फैन है इसको भी न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा फैन था इसको फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई मिल गया। अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि ये जो हमारा हीटर है इसके आउटपुट टर्मिनल से, यानी कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा टाइमर है इसको न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे। दोस्तों यहाँ पे आपको एक डाउट बनेगा कि यहाँ पे जो हमारा हीटर है इसके आउटपुट टर्मिनल से हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई कैसे मिलेगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे जो हमारा हीटर होता है इसके अंदर एक नाइक्रोम का तार होता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि यहाँ का न्यूट्रल पावर सप्लाई उस तार के जरिए यहाँ तक फ्लो होगा और यहाँ से फ्लो होते हुए हमारे इस टाइमर में चली जाएगी, यानी कि इस टाइमर को न्यूट्रल पावर सप्लाई भी मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे जो हमारा हीटर है इसको फेज सप्लाई भी चाहिए चालू होने के लिए, तो किस प्रकार से चालू होगा उसके बारे में भी समझ लीजिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो हमारा टाइमर है इसका जो दो नंबर का टर्मिनल है इसका इस्तेमाल हम इस हीटर को चालू करने के लिए करेंगे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो bio metel switch है उसको इनपुट पावर सप्लाई दे देंगे। अब ये जो हमारा bio metel switch है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा हीटर है इसको फेज सप्लाई दे देते हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक और डाउट बनेगा कि यहाँ पर हम न्यूट्रल सप्लाई और फेज सप्लाई को जोड़ दिए तो यहाँ पर शॉर्ट सर्किट नहीं होगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे शॉर्ट सर्किट नहीं होगा, क्यों नहीं होगा समझ लीजिए। दोस्तों इसको समझने के लिए आपको सबसे पहले तो हम ये समझना है कि ये जो हमारा टाइमर है वो क्या काम करता है। देखिए दोस्तों ये जो हमारा टाइमर होता है वो क्या करता है, आठ से दस घंटे तक कूलिंग करता है और फिर उसके बाद में दस से बीस मिनट तक ये क्या करता है, हीटिंग करता है। यानी कि ये जो हमारा टाइमर है ये क्या करेगा, आठ से दस घंटे तक इस चार नंबर टर्मिनल से पावर सप्लाई को फ्लो कराएगा, यानी कि यहाँ से फ्लो होते हुए हमारे ही Compressor में चली जाएगी, जिससे क्या होगा हमारा जो फ्रिज है वो कूलिंग करेगा। अब जैसे ही आठ से दस घंटा कंप्लीट होता है तो ये जो हमारा टाइमर है ये क्या करेगा, तीन नंबर टर्मिनल को दो नंबर टर्मिनल के साथ शॉर्ट कर देगा, जिससे क्या होगा ये जो हमारा तीन नंबर का टर्मिनल है ये क्या होगा दो नंबर के टर्मिनल से शॉर्ट हो जाएगा, यानी कि यहाँ का पावर सप्लाई टोटली यहाँ पे आने लगेगा, जिससे क्या होगा यहाँ से फेज सप्लाई फ्लो होते हुए सीधे ही इस bio metel switch के द्वारा हमारे हीटर में पहुंच जाएगी, जिससे क्या होगा हमारा जो हीटर है वो हीट जनरेट करने लगेगा। दोस्तों ये जो हमारा हीटर है ये तभी ऑन होगा जब हमारा बायोमेटल का स्विच जो है वो एनसी कॉन्टेक्ट होगा। दोस्तों ये जो हमारा bio metel switch है ये तब ऑपरेट होगा जब हमारा जो फ्रिज है उसका जो टेम्परेचर है वो माइनस पाँच डिग्री सेल्सियस पहुंच जाती है, और जैसे ही प्लस पाँच डिग्री सेल्सियस पहुंचता है तो ये जो हमारा bio metel switch है ये क्या करेगा, पावर सप्लाई को ब्रेक कर देगा, यानी कि यहाँ का पावर सप्लाई यहाँ तक नहीं पहुंच पाएगी। ठीक है दोस्तों, जिससे क्या होगा हमारा जो हीटर है वो ऑफ हो जाएगी। तो दोस्तों इससे हमें ये पता चलता है कि नॉर्मल कंडीशन में क्या होगा, यहाँ पे फेज सप्लाई नहीं रहेगा, तो क्या होगा यहाँ का न्यूट्रल पावर सप्लाई डायरेक्ट यहाँ से फ्लो होकर हमारे टाइमर में चली जाएगी। अब जैसे ही टाइमर का टाइम कंप्लीट होता है तो क्या होगा, टाइमर का कॉन्टैक्ट चेंज होगा, यानी कि यहाँ का पावर सप्लाई तीन नंबर का पावर सप्लाई दो नंबर में पहुंचने लगेगी, जिससे क्या होगा पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए इसमें पहुंच जाएगी, जिससे हमारा हीटर ऑन हो जाएगा। और ये जो हमारा न्यूट्रल पावर सप्लाई है वो न्यूट्रल नहीं रहेगा, यहाँ पे फेज सप्लाई बन जाएगी। अब इसके बाद में दोस्तों देखिए ये जो हमारा Compressor है, इस Compressor का जो कॉमन टर्मिनल होता है, इस कॉमन टर्मिनल पे हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई देना होता है। तो इसको न्यूट्रल पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाते हैं और जो हमारा Olp है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा Olp है इसका जो कनेक्टर है, इस कनेक्टर को हम क्या करते हैं, कॉमन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक वायर के द्वारा इसका कनेक्शन करके शो कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे जो हमारा Compressor है, इस Compressor के बॉडी को हमें अर्थ भी करना होता है। तो अर्थिंग करने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा प्लग टॉप है, इस प्लग टॉप का जो मोटा वाला पिन है, इस मोटे वाले पिन से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा Compressor है इसके बॉडी के साथ में वायर को कनेक्ट कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, जिससे कि यदि इस Compressor के बॉडी में करंट आता है तो वो क्या होगा, ग्राउंड हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो हमारा फ्रिज का wiring था वो कंप्लीट हो गया दोस्तों। तो चलिए दोस्तों एक बार समझ लीजिए कि ये जो हमारा फ्रिज है वो कैसे काम करेगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो जो हमारा फेज सप्लाई है वो यहाँ से फ्लो होते हुए आएगा और सबसे पहले हमारे Thermostat में पहुंच जाएगी। अब यदि हमारा Thermostat का टेम्परेचर नॉर्मल है, यानी कि जितना हम सेट किए हैं उससे ज़्यादा है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ का यहाँ पे पहुंच जाएगी, यानी कि यहाँ का पावर सप्लाई फ्लो होते हुए यहाँ तक पहुंच जाएगी। अब यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए हमारे टाइमर में पहुंच जाती है। अब ये जो तीन नंबर का टर्मिनल है उसका कनेक्शन एक नंबर के टर्मिनल से होता है, जिससे क्या होगा, यहाँ का पावर सप्लाई एक नंबर टर्मिनल पे पहुंच जाती है, जिससे क्या होगा, यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए हमारे Relay के कॉमन टर्मिनल पे पहुंच जाती है। अब ये जो हमारा Relay, ये दोनों टर्मिनल पे पावर सप्लाई देगा, कब, स्टार्टिंग के समय में। स्टार्टिंग के समय में दोनों टर्मिनल पे पावर सप्लाई मिलेगा, जिससे कि हमारे Compressor में स्टार्टिंग टर्मिनल और रनिंग टर्मिनल दोनों के दोनों टर्मिनल पे पावर सप्लाई मिल जाएगी, जिससे क्या होगा, जो हमारा Compressor है वो स्टार्ट हो जाएगा। अब जैसे ही हमारे Compressor स्टार्ट हो जाता है तो उस कंडीशन में ये जो हमारा Relay है ये क्या करता है, स्टार्टिंग वाले टर्मिनल से पावर सप्लाई को ब्रेक कर देगा, यानी कि केवल पावर सप्लाई रनिंग वाले टर्मिनल पे देगा, जिससे क्या होगा, हमारा जो Compressor है वो केवल रनिंग वाले टर्मिनल पे काम करेगा। दोस्तों जैसे ही हमारा Compressor स्टार्ट होता है उसके साथ साथ में ये जो हमारा फैन है ये भी स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, यानी कि एक साथ में Compressor और फैन वर्क करने लगते हैं। अब जैसे ही हमारा जो कूलिंग है वो मेंटेन हो जाएगा तो उस कंडीशन में क्या होगा, ये जो हमारा Thermostat है ये क्या करेगा, पावर सप्लाई को ब्रेक कर देगा, यानी कि यहाँ का पावर सप्लाई यहाँ पे नहीं पहुंच पाएगा, जिससे क्या होगा, हमारा जो फैन और Compressor है दोनों को दोनों ऑफ हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों यदि हमारा जो Compressor है ये ज़्यादा हीट हो जाता है या फिर जो हमारा Compressor है वो ज़्यादा करंट लेने लगता है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, ये जो हमारा Olp है ये ओपन हो जाएगा, यानी कि यहाँ का जो न्यूट्रल पावर सप्लाई फ्लो हो रहा था वो यहाँ से फ्लो होना बंद हो जाएगी, यानी कि इस टर्मिनल से पावर सप्लाई यहाँ तक नहीं पहुंच पाएगा, जिस कारण से हमारा जो Compressor है वो ऑफ हो जाती है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे जो हमारा bio metel switch है और जो thermal Fuse है इसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था, तो दोस्तों यहाँ पे हम इसको स्किप कर देते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पे जो हमारा फ्रिज का wiring था वो आप समझ गए होंगे। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।